बात करेंगे आपके आज के Rashifal की, जानेंगे कैसा रहेगा आपका आज का दिन, क्या कहते हैं आपके सितारे। डॉक्टर नित्या शर्मा बताएंगे हर राशि के बारे में विस्तार से।
सुप्रभात। नमस्कार मित्रों, मैं डॉक्टर नीति एस शर्मा ज्योतिष वास्तु एवं रत्न विशेषज्ञ आप सभी का स्वागत करती हूँ। चलिए जानते हैं आज का आपका Rashifal क्या कह रहा है। आज हिंदू पंचांग के अनुसार 9 मई 2023 मंगलवार ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है। आज के दिन राहु काल दोपहर तीन बज के चालीस मिनट से पाँच बज के बीस मिनट शाम तक रहेगा। इस समय आपको कोई भी शुभ कार्य पर नहीं निकलना है, ना ही कोई शुभ कार्य प्रारंभ करना है। वहीं अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के पचास मिनट से बारह बज के चौवालीस मिनट तक रहेगा। ये वो समय है जिस समय आप कोई भी शुभ काम निसंकोच होकर प्रारंभ कर सकते हैं। आज के दिन दिशाशूल उत्तर दिशा की तरफ है, यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन उत्तर दिशा की तरफ आपको कोई भी महत्वपूर्ण यात्रा पर नहीं निकलना है। सूर्य उच्च राशि मेष से गोचर करेंगे, वहीं चंद्रमा धनु राशि मूल नक्षत्र से गोचर करते हुए देखे जाएंगे। मंगल बुध की मिथुन राशि और बुध मंगल की मेष राशि से गोचर कर रहे हैं, वहीं गुरु भी मेष राशि से गोचर करेंगे। शुक्र मिथुन राशि, शनि कुंभ राशि और राहु केतु मेष और तुला से गोचर करते हुए आज के दिन देखे जाएंगे। मेष राशि, यदि आप घर से दूर नौकरी करते हैं तो आज के दिन थोड़ा संभल कर काम पर जाएं, क्योंकि दुर्घटना होने की संभावना है। इसलिए घर से निकलते समय सावधानी बरतें और जल्दबाजी ना करें। उपाय हेतु लाल रंग का कोई भी फल आप हनुमान जी को अर्पित करें और गरीबों में भी बांटें। किस्मत आपका सहयोग देगी। शुभ रंग आपके लिए संतरी, शुभ अंक आपके लिए नौ। वृषभ राशि, लंबे समय से किसी बीमारी की समस्या से अगर आप परेशान हैं तो उसमें आज आपको आराम मिलेगा। कुछ समय के लिए मानसिक तनाव की समस्या रह सकती है, लेकिन वह ज़्यादा समय तक नहीं रह पाएगी। उपाय हेतु आज के दिन आपको गायत्री मंत्र का कम से कम 108 बार जाप करना है, इससे आपकी परेशानियां दूर होंगी। वहीं शुभ रंग आपके लिए हरा और शुभ अंक आपके लिए एक रहेगा। मिथुन राशि, कॉलेज में पढ़ रहे छात्र अपने काम में मन तो लगाएंगे, लेकिन उनके अनुसार परिणाम मिलने में अभी समय लगेगा। आप दोस्तों के साथ मिलकर भविष्य की योजनाएं बनाते हुए देखे जाएंगे, जो आगे चलकर आपको काफी लाभ देने वाली हैं। उपाय हेतु आज आपको चांदी के गिलास से पानी पीना है। शुभ रंग आपके लिए सफेद रहने वाला है और शुभ अंक आपके लिए आठ रहेगा। कर्क राशि, आज का दिन पारिवारिक जीवन के लिए अनुकूल सिद्ध होगा, जिस कारण आप भी अपना काम अच्छे से कर पाएंगे। यदि पहले से ही किसी पारिवारिक दुविधा का आप सामना कर रहे हैं तो आज के दिन वह दूर होगी। उपाय हेतु आपको गाय को हरा चारा खिलाना है। हरी पालक भी आप गाय को खिला सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए सलेटी और शुभ अंक आपके लिए आज के दिन सात रहेगा।
सिंह राशि, यदि आप किसी एक्स्ट्रा कोर्स की पढ़ाई कर रहे हैं तो आज के दिन थोड़ा संभल कर रहें, क्योंकि कुछ ऐसा होगा जिस कारण आपको वह कोर्स छोड़ना पड़ सकता है। उपाय हेतु आज के दिन आप बंदरों को केला खिलाएं। अगर बंदर आपको नहीं मिलते हैं तो भगवान हनुमान जी के मंदिर में आप केले के फल को वितरण करें। गरीबों में आप एक फल दे सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए केसरी रहने वाला है और शुभ अंक आपके लिए आज के दिन छह रहेगा। कन्या राशि, यदि आपने जमीन से संबंधित किसी काम में पैसा निवेश कर रखा है तो आज के दिन आपको वहां से लाभ प्राप्त होगा। सरकारी अधिकारियों को किसी काम से बाहर जाना पड़ सकता है। उपाय हेतु चांदी की चेन आपको पहननी है, साथ में लाल रंग का रुमाल अपने पास रखना है। शुभ रंग आपके लिए नीला रहने वाला है और शुभ अंक आपके लिए चार रहेगा। तुला राशि, समाज में आपके मान सम्मान में वृद्धि देखने को मिलेगी और सभी आपका सम्मान करेंगे। दूर के रिश्तेदार का घर में आज के दिन आना हो सकता है और उनसे किसी काम को लेकर आज आपको सहायता भी प्राप्त हो सकती है। उपाय हेतु आपको मछलियों को आटे की गोली खिलानी है। ऐसा करने से आपकी आर्थिक समस्या पहले से ज़्यादा अच्छी होगी आज के दिन। शुभ रंग आपके लिए पीला रहने वाला है और शुभ अंक आपके लिए नौ रहेगा। वृश्चिक राशि, आज का दिन प्रेम संबंधों के लिए थोड़ा उथल-पुथल वाला रहेगा। यदि आप किसी के साथ प्रेम संबंध में हैं तो उनसे दूर रहते हैं तो किसी तीसरे के द्वारा उसमें गलतफहमी पैदा की जाएगी। ऐसा करने से आप उसको रोकें, साथ में अपने प्रेमी को समझने का और उन पे ट्रस्ट करने का आप कार्य करें। उपाय हेतु हल्दी या केसर का आज आपको तिलक लगाना है और शुभ रंग आपके लिए गुलाबी रहेगा। शुभ अंक आपके लिए पांच रहने वाला है। धनु राशि, व्यापारी लोग यदि किसी नए समझौते की तरफ आगे बढ़ रहे हैं तो आज के दिन उसमें सफलता हाथ लगने वाली है। किसी कारणवश आपके पुराने ग्राहक आज के दिन नाराज रह सकते हैं, लेकिन जल्दी ही आप समस्या को सुलझा भी लेंगे। उपाय हेतु आज के दिन आपको श्री सूक्तम का पाठ करना है। शुभ रंग आपके लिए भूरा और शुभ अंक आपके लिए तीन। मकर राशि, आज आप अपने घर वालों के साथ किसी यात्रा पर जाने का मन बना सकते हैं, जिसमें रिश्तेदारों का भी सहयोग प्राप्त होगा। इस दौरान आपका सभी के साथ संबंध भी पहले की तुलना में मजबूत होगा। उपाय हेतु आज के दिन तुलसी के पौधे की सेवा करें और तुलसी के पौधे में जल अर्पण करें। शुभ रंग आपके लिए ग्रे रहने वाला है और शुभ अंक आपके लिए दो रहेगा। अब बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है। आज आपका जीवन साथी कुछ बातों को लेकर निराश रह सकता है, लेकिन यदि आपने धैर्य से काम लिया तो समस्या जल्दी हल भी हो सकती है। शादी की प्रतीक्षा कर रहे लोगों की आज मामा पक्ष से कोई शादी का प्रस्ताव सामने आ सकता है। उपाय हेतु आज आपको शनिदेव के बीज मंत्र का जाप करना है। ऐसा करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग आपके लिए मेहरून रहेगा और शुभ अंक आपके लिए साथ रहेगा। अब बात करते हैं अंतिम राशि मीन की, कि आज का दिन कैसा रहने वाला है। आज आप अपने आप में एक नई ऊर्जा को महसूस करते हुए देखे जाएंगे और नए काम करने की आज आपको प्रेरणा प्राप्त होगी। इस काम में आपको अपने जीवन साथी का भी भरपूर सहयोग मिलने वाला है। उपाय हेतु आज के दिन आपको बजरंग बाण का पाठ अवश्य करना है। शुभ रंग आपके लिए आसमानी रहने वाला है और शुभ अंक आपके लिए आज के दिन छह रहेगा।